Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ व्रत वाली आलू की सब्ज़ी की recipe share करने जा रही हूँ। तो चलिए पहले recipe देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने चार हरी मिर्च ली है। तो तीखा आपको जितना पसंद हो आप उतनी हरी मिर्च ले लें। अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है और एक देसी टमाटर लिया है ताकि ये सब्ज़ी थोड़ी अच्छी लगे, खट्टापन भी इसमें आएगा इससे। और ये सब्ज़ी मैं आलू की जो सब्ज़ी मैं बनाने जा रही हूँ वो उसमें मैं क्या यूज़ कर रही हूँ अब आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे रोस्ट किया हुआ यहाँ पे पाँच छः बादाम लिया है मैंने और साथ ही मुट्ठी भर करके मैंने काजू लिया है। आपने व्रत वाली आलू की सब्ज़ी बहुत खाई होगी, लेकिन जब आप ड्राई फ्रूट्स उसमें डालेंगे और उसकी ग्रेवी बनाएंगे ना तो फिर कुछ और ही बात होगी। तो सबसे पहले थोड़ा पानी डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब यहाँ तीन उबले हुए आलू मैंने लिए हैं और उसे मैं काट रही हूँ। तो बात करते हैं recipe की। तो इसमें जब आप वैसे ही व्रत में बहुत सारा काम हमें करना पड़ता है और जब हम फास्ट करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा कमजोरी भी होती है। जब आप ड्राई फ्रूट्स की ग्रेवी बनाएंगे ना, कमज़ोरी आपको बिल्कुल भी नहीं आएगी, ये मैं दावे के साथ कहती हूँ। तीन टेबल स्पून तेल गरम किया है, इसमें एक हरी इलायची, दो लौंग लिया है जो कि माता रानी को भी चढ़ाया जाता है, इसलिए आप ये दोनों चीज़ें ले सकते हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा लिया है और इसे बहुत अच्छे से तड़कने देने के बाद इसमें मैंने जो ग्राइंड किया था ना वो ड्राई फ्रूट्स के साथ टमाटर इसे डाल दिया है। जार खंगाल के भी डालिएगा, काफ़ी मसाले रहते हैं, उसे जाने नहीं दीजिए वेस्ट। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर इसलिए रोस्ट करना है, यानी भूनना है, ताकि ड्राई फ्रूट्स जो है ना बहुत जल्दी से चिपकता है कढ़ाई से, तो इसे भूनते रहिए। मसालों में मैंने सिर्फ आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक या पौना चम्मच आप काली मिर्च ले सकते हैं। तो हम तो व्रत में यही मसाले खाते हैं और साथ में कई लोग इसमें हल्दी भी डालते हैं, तो इसी वजह से मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है और साथ में सेंधा नमक जो कि व्रत का नमक होता है, और इसे तीन चार मिनट तक बस भूनेंगे। तो जब ये आप व्रत वाली recipe जब आप बनाते हैं ना, यानी सब्जी बनाते हैं ना, तो उसमें आप ड्राई फ्रूट्स यूज़ करके देखें, नौ दिन आपको व्रत का पता ही नहीं चलेगा। अब इसका टेक्सचर देखिए, बिना आलू डाले भी आप इसे निकाल करके खा सकते हैं। तो यहाँ ये भुन गया। अब इसमें मैंने उबले हुए आलू डाल दिए और इसे बस दो तीन मिनट तक और इसे भूनने के बाद इसमें एक से डेढ़ कप सिर्फ मैंने पानी डाला है और बिना ढक्कन ढके भी आप इसे इसमें उबाल आ ही जाता है क्योंकि पानी कम है। बस ध्यान इस बात का रखिएगा कि इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, नहीं तो ये बहुत ही पतला हो जाएगा। और चलाते चलाते ही इसमें उबाल आ जाएगा। फ्लेम को इस टाइम में आपको मीडियम कर देना है। और अब आप देख ही सकते हैं कि उबाल आना शुरू हो गया है। आपके पास अगर धनिया का पत्ता हो तो आप वो भी डालें, मेरे पास इस टाइम में नहीं है। तो बस सब्जी बन करके रेडी हो गई है और अब मैंने इसका फ्लेम बंद कर दिया है। अब आपका इसको जैसे खाने का मन करे आप उसे खाइए। recipe share की है, आपको ज़रूर अच्छी लगेगी। अच्छा लगता है तो लाइक share कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।